Hello everyone, welcome to Tashu academy. आप सभी व्यूअर का बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो शुरू करते हैं करंट अफेयर 2020 का, जिसका GK क्विज 2 है। GK मतलब इसमें आपको एक प्रश्न पूछा जाता है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, जो सारे एग्जाम में कहीं ना कहीं आए हुए हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो इसमें आपको उसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना होगा और इसका आंसर हम अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। जैसा कि कल के वीडियो में पूछा गया था ये क्वेश्चन कि कृत्रिम अंग निर्माण निगम किस शहर में स्थित है, ये आपको आंसर करना था और काफ़ी लोगों का आंसर भी आया हुआ था। तो ये आपका स्थित है कानपुर में। काफ़ी बार पूछा गया है कि कृत्रिम अंग निर्माण निगम किस शहर में स्थित है, तो ये कानपुर शहर में स्थित है। और जो आज के GK का प्रश्न है वो ये है कि बाबरनामा का फारसी में अनुवाद किसने किया है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है और काफ़ी एग्जाम में भी ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला है। तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा और इसका आंसर हम कल की वीडियो में डिस्कस करेंगे। 10 भारतीय आर्द्र भूमियों को रामसर अभिसमय की सूची में शामिल किया गया है। इससे भारत में कुल कितनी आर्द्र भूमियाँ हैं, यानी जो प्रेजेंट टाइम में है, वर्तमान में भारत में कुल कितनी आर्द्र भूमियाँ हैं, तो ये देख लीजिए आप, टोटल 37 आर्द्र भूमियाँ हमारे भारत में हैं। और हम आपको बता दें कि आर्द्र भूमियों का उद्देश्य क्या होता है। इनका उद्देश्य ये होता है कि सतही जल निकायों का संरक्षण एवं जल का बुद्धिमत्तापूर्ण उपयोग करना। इनका उद्देश्य जो हो गया कि सतही जल निकायों का संरक्षण करना होता है और जल का बुद्धिमत्तापूर्ण उपयोग करना होता है। तो ये रामसर आर्द्र भूमियों का एक उद्देश्य होता है। अगर हम बात करते हैं कि अभी हाल ही में नंदुर मध्यमेश्वर रामसर सूची में शामिल किया गया है और ये जो है महाराष्ट्र का एकमात्र आर्द्र भूमि है। महाराष्ट्र का जो एक है नंदुर नंदुर मध्यमेश्वर, ये महाराष्ट्र का एकमात्र जो है रामसर आर्द्र भूमि है। यूपी में अगर हम बात करते हैं, क्योंकि यूपी GK के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, तो यूपी में कुल अब तक 7 रामसर स्थल हैं, टोटल 7 हैं। और जो सबसे पहला रामस्थल 2005 में यूपी में बनाया गया था, उत्तर प्रदेश में 2005 में हुआ था। और ये था रामसर आर्द्र भूमि थी ऊपरी गंगा। ऊपरी गंगा को जो है पहला 2005 में रामसर स्थल घोषित किया गया था। वज्रघाट से लेकर और नरौरा तक पूरा ये बनाया गया था उत्तर प्रदेश में, वज्रघाट से लेकर नरौरा तक। तो ये पहला 2005 में रामसर हुआ था। और टोटल अब कितने हैं, तो टोटल अब भारत में 37 हैं। और जिनका जो क्षेत्रफल अगर हम देखते हैं तो ten sixty seven nine three three nine three nine, दस लाख सड़सठ हज़ार नौ सौ उनतालीस हेक्टेयर, दस हज़ार सड़सठ हज़ार नौ सौ उनतालीस हेक्टेयर टोटल 37 जो आर्द्र भूमियाँ हैं पूरे भारत में, उनका ये क्षेत्रफल है। और यूपी में है 7 और तो पूरे भारत में है 37।
शर्मिला कोन कोटिन्हो द्वारा डिजाइन शुभंकर, गर्दन पर लौ निशान वाला बुलबुल, रूबी गुला, रूबी गुला जो है एक शुभंकर है और ये शर्मिला कोंटिहो द्वारा डिजाइन किया गया है। को आधिकारिक शुभारंभ भारत के छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल आयोजन में कहाँ किया जाएगा? यानी आप मोटा मोटा ये समझे कि भारत के जो छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल का आयोजन कहाँ किया जाना है, उसमें जो शुभंकर है उसका नाम है रूबी गुला। और रूबी गुला क्या है? तो लो गर्दन पर लौ निशान वाला बुलबुल है। इसका जो डिज़ाइन प्रस्तुत किया है शर्मिला कोंटिन्हो किया है। तो ये भी आप याद क्वेश्चन याद रखिएगा कि ये भी क्वेश्चन पूछा सकता है कि रूबीगुला जो आधिकारिक शुभंकर है थर्टी सेवन थर्टी सिक्स राष्ट्रीय खेल आयोजन में, तो उसको किसने डिजाइन किया है? तो शर्मिला कोंटिन्हो। अब हम बात करते हैं कि भारत का जो छत्तीसवां राष्ट्रीय खेल है वो कहाँ आयोजित किया जाएगा? तो ये आयोजित किया जाएगा गोवा के पणजी में, गोवा के पणजी में किया जाएगा। और यह कब किया जाएगा? तो ये बीस अक्टूबर से नवंबर 2020 तक किया जाएगा, चार नवंबर 2020 तक किया जाएगा। अगर कोविड नाइन्टीन चीज़ें फुलफिल हो जाती हैं तो ये आयोजित किया जाना है, अक्टूबर और नवंबर में आयोजित किया जाना है। अमेरिका के लॉस एंजल्स में 92वें अकादमी पुरस्कार, जिसको ऑस्कर पुरस्कार भी कहते हैं, के आयोजन की घोषणा की गई है। तो इस वर्ष किस फिल्म को ऑस्कर दिया गया है? ये ऑस्कर 2020 की बात कर रहे हैं, तो दिया गया है ऑस्कर इस बार पैरासाइट को। पैरासाइट को 92वें अकादमी पुरस्कार में ऑस्कर 2020 दिया गया है पैरासाइट को। ऑस्कर पैरासाइट जो है जानी मानी पहली गैर अंग्रेजी फीचर फिल्म बनी है। पहली फिल्म जो है जानी मानी है गैर अंग्रेजी फीचर फिल्म बन गई है। और इसमें अगर हम ऑस्कर में देखते हैं सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसको दिया गया है, तो वॉकिन फिनिक्स को दिया गया है। वॉकिन फिनिक्स को दिया गया है फिल्म जोकर के लिए। जोकर फिल्म आई थी तो उसके लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार किसको दिया गया है? वॉकिन फिनिक्स को। सारी चीज़ें नोट कर लें। और सबसे अभिनेत्री का पुरस्कार दिया गया रेनी जेलवेगर को फिल्म जूडी के लिए, जूडी के लिए दिया गया है। और अगर ऑस्कर पुरस्कार के बारे में बात करते हैं तो ऑस्कर पुरस्कार जो है, ऑस्कर जो है अमेरिका की Academy of Motion Picture Art and Sciences, Academy of Motion Picture Art and Sciences द्वारा फिल्म जगत में उत्कृष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। और 1929, ये डेट भी याद रखिएगा, ये सन भी याद रखिएगा, 1929 में ऑस्कर की शुरुआत की गई थी, उन्नीस सौ उनतीस में ऑस्कर की शुरुआत की गई थी। विश्व सतत विकास सम्मेलन 2020 का आयोजन कहाँ किया गया है? तो ये आयोजन किया गया है आपके नई दिल्ली में, न्यू दिल्ली में किया गया है। और इसका विषय रहा है towards 2030 goals making the decade count, towards 2030 goals making the decade counts. और ये विश्व सतत विकास सम्मेलन 2020 का आयोजन न्यू दिल्ली में किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि विश्व स्तर पर जो हमारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, सतत विकास को साझा लक्ष्य बनाना होता है। सस्टेनेबल डेवलप को, डेवलपमेंट को साझा लक्ष्य बनाना होगा। और सम्मेलन में अगर हम बात करते हैं कि भारत में स्वच्छ वायु परियोजना की घोषणा की गई, स्वच्छ इस सम्मेलन में भारत द्वारा स्वच्छ वायु परियोजना की घोषणा की गई है। यूपी में लखनऊ और कानपुर और महाराष्ट्र में पुणे और नासिक में शुरू किया जाएगा। ये जो भारत स्वच्छ वायु परियोजना है, अगर हम बात करते हैं यूपी में, तो यूपी में लखनऊ और कानपुर में शुरू किया जाएगा और महाराष्ट्र में पुणे और नासिक में शुरू किया जाएगा। क्या? भारत में स्वच्छ वायु परियोजना की घोषणा। और ये एक चीज़ और जान लीजिए कि ये जो चीज़ें शुरू की गई हैं ये टेरी द्वारा, ये जो दोनों शुरू किया जाएगा, एक कानपुर लखनऊ और एक पणजी पुणे और नासिक में, तो ये टेरी द्वारा जो हमारी एनर्जी वाली है। भारत के भूविज्ञान मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन और किस देश के जलवायु परिवर्तन मंत्री स्वाइंग रोट वेटन ने सतत विकास के लिए नीली अर्थव्यवस्था की शुरुआत की है? तो नीली अर्थव्यवस्था की शुरुआत की है नॉर्वे ने, और ये जलवायु परिवर्तन मंत्री जो स्वाइंग रोट वेटन है ये नॉर्वे के पर्यावरण मंत्री भी हैं। और नीली अर्थव्यवस्था का अर्थ अगर हम देखते हैं कि इसकी मीनिंग क्या होती है, तो समुद्री परिस्थितियों में समुद्री परिस्थितियों के तंत्र को, समुद्री परिस्थितियों के तंत्र को संरक्षण में संरक्षण में ध्यान रखते हुए आर्थिक विकास, बेहतर आजीविका और नौकरी के लिए महासागरीय संसाधनों का सतत प्रयोग करना, ये नीली अर्थव्यवस्था के अंतर्गत आता है। विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा घातक कोरोना वायरस का आधिकारिक नाम क्या घोषित किया गया है? डब्ल्यू एच ओ ने कोरोना का आधिकारिक नाम घोषित किया है, वो नाम क्या है? तो उसका नाम है कोविड नाइन्टीन। और आप एक बात और जान लें, जो थर्टी फर्स्ट जनवरी है इसको वैश्विक आपात घोषित किया गया था डब्ल्यू एच ओ द्वारा थर्टी फर्स्ट जनवरी को। कोविड नाइन्टीन का अगर पूरा नाम देखते हैं तो सी ओ जो इसमें है वो तो कोरोना है, कोरोना है, और इसमें जो वी आई है वो है वायरस, और डी फॉर है डिजीज़, और नाइनटीन दो हज़ार उन्नीस है। सी ओ को फॉर है कोरोना, वी आई मतलब वायरस, डी फॉर डिजीज़ और नाइनटीन का मतलब दो हज़ार उन्नीस। तो ये हैं आपके बेस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। God bless you to all. Thank you for watching.